कि एक हाल फिलाल वीडियो बहुत बाइरल हो रही है कि पत्नी एश्टीम बन गई है और पती सफाई कर ली है पती लोन लेके पत्नी को पढ़ाया है और कि एश्टीम पत्नी बेवफान निकल गई है तो यह होना ही था जब कोई एश्टीम बन जाएगा तो उसका नुतबा चेंज होई जाएगा और एफएर होना आम बात है अब बेचारा सफाई कर्मी वह सोचे कि हम अमिता बचन हीरा ठाकूर बनेंगे और हिरठाकूर बन के पत्नी को हम डीम बनाएंगे और हम फिर बिजनेस्मेन बन जाएंगे इन गलती यहां पर यह हो गया कि वह बिजनेस्मेन नहीं बन पाया तो यही गलती हुआ है सफाई कर्मी से वह बिजनेस्मेन नहीं बन पाया है और पत्नी कहीं लखनों में रहते तोड़ा अलग रहते थे लोग क्योंकि वह एसडीम थी तो अलग जगह फिराते थे यह कहीं अलग जगह फिराते थे तो इसी में चक कर उसका जो होमगाड की कमांडर है उस पे चलने लगा और उनको जब पता चला उसका पती जब विकेंड में आये कि उसकी बच्चे खेल रहे थे मुबाइल के साथ तो मुबाइल के साथ खेल रहे थे उनकी बच्चे देखे मुबाइल उसकी पापा मुबाइल लिये बच्चे से उसकी मा नहीं थी वह एसडीम साहिवा नहीं थी तो देखें उसमें पूरा जैसे ही नेटवाप ओन किया उसम नहीं रह सकते इस तरह का चेट वहां देखने को मिला कि तभी सफाई कर्मी का कि दिमाख खन का और फिर कि जो मामला है वह फिर आगे बढ़ा फिर मीडिया में मामला आया और यह मामला भी भी मीडिया में पूरा हाइलाइट हो रहा है तो इस कहानी से आपको क्या सिच्छा मिलती है कि नेतिकता हुनी चाहिए नेतिकता नहीं रहने के कारण यह सारा चीज़ हो रहा है यह चीज़ इतना तूल नहीं पकरता अगर वो SDM नहीं रहती तो इतना तूल नहीं पकरता लेगिन क्थोग्पाइने है बहुत उच्छा पोस्ट है बहुत बड़ा रुतवा है और इसलिए यह जो जो मामला है पुरह गंभीर हो गया है और नेतिकता जो है, खत्म हो रही है समाज में के, इसका एक जीता जक्ता उधरन है, अब इस पर क्या टेक होगा नेतिकता के अधार पर क्या SDM साइबा को निकाला जाए या उसका पूर्मशन रोग दिया जाएगा यह तो देखना वाला यह कि योगी सरकार क्या करते हैं फिलाल योगी सरकार क्या कीए- लो अ एटर्ड पट disciplines कर दीं उसकी पत्नी भी अरूप लगा है उसके जांच पड़ताल हुआ तो पता चला कि चार-पांच वहरत से उसका अफैर और डिफ चल रहा था और यह सभी उनमें से एक है तो यह पुरा मामला खुल मिला कि कितना गंभीर हो गया है यह देखने को मिल रहा है जब समाज में इस तरह का बात फैलती है तो किस तरह से बदनामी hdm साहिवाय का हो रहा है और उसका पती का दोсь हो रहा है और पुरा मेडिया मैं कि उसके पती के साथैंकिन केवल साथ रहने से उसका दूँग तर दूर नहीं हो सकता और कि उसका क्या निवाकरन होगा कि उसका तो कोई नहीं जानता है लो भी ऐसे आ गए हैं कि एडल्ट किसी के साथ वीड़ा सकते हैं उस पत्नी का कुछ नहीं हो सकता है पती को अब एक है कि भाई तुम अब दुसरा साधी कर लो कुछ अच्छा लड़की उड़की देख कि अब सामने आने में कुछ देने से रही अब वो सामने आ भी गई तुम्हारे सा तरह आने भी लगी तो खूस नहीं रहा पाऊगे बेटा दूसरा साधी कर लो कुछ अच्छा लड़की देख कि यहीं है और बच्चों को जो है तो जो होना है वो होगा ही बच्चा को देख देख करने के लिए उसी मार रखेंगे या वो रखेंगे वो तो कोर्ट फैसला करेंगे आप लोग केस फाइल करी दियो हो डैवोर्स का तो यह सारा मामला नेतिकता का है नेतिकता किस तरह से समाज में खत्म हो रहा है यह देखने की जुरत है नेतिकता बनाई रखने की जुरत है अगर नेतिकता बनाई रहते तो वो सारा जो बदनामी है वो HDM साहिवा की नहीं होती और इसका पती का जो बदनामी हुआ है तो नेतिकता समाज से खत्म हो रहा है समाज में बहुत बड़ी दुविधा की बात ये बनी हुए तो सबसे महिला पुरू सभी से अनुरोध है नेतिकता बनाई रखें नेतिकता खत्म होगा आपका खत्म होगा आपका चरित्र खत्म होगा और इंग्लिस में एक कहावत भी है कि सब्सक्राइब करेक्टर आपकुछ नहीं इज्जत है वह एक नॉर्मल महिला की तरह है सब लोग उसे मीडिया में गाली दे रहे हैं सब उसे रंडी तो बदमास छीनार इस तरह का वर्ड उसको यूज किया जा रहा है तो जिंदा रह के भी मुर्दा के समान है और वो SDM बन के भी एक दो कोड़ी का मामुली महिला बन के रह गई है तो यह सिखाती है कि नेतिकता खत्म होने से क्या क्या खत्म होता है इंग्लिस में सही यह काहवत बैठता है कि इप करेक्टर इज लॉस्ट एवरिटिंग इज लॉस्ट उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी लाइक सब्सक्राइब शेयर जरू करें जय हिंद बंदे माते हैं करेंग्ते हैं